Welcome back to the channel guys. आज हम लोग बात करेंगे US election को लेके। जैसे हम लोग को पता है कि यूएस में election हो रहा है और नतीजे जो है वो बहुत जल्दी हम लोग के सामने आने वाले हैं। एक तरफ में है डेमोक्रेटिक पार्टी से Kamala harris और जो कि प्रेजेंटली यूएस के वाइस प्रेसिडेंट है। ऑन the other side दूसरे साइड में है donald trump जो कि पूर्व प्रेसिडेंट है यूएस के। तो नो डाउट जो टक्कर है ये कांटे का टक्कर है, हर कोई वेट किया हुआ है कि आगे यूएस का election का क्या रिजल्ट आता है, कौन अपने तरफ से प्रेसिडेंट बनता है और कौन election में जीत जाता है, उसके बाद ही एग्जैक्टली प्रेसिडेंट बनेगा। तो प्रेजेंटली जो यूएस में election हो रहा है उसमें कुछ मेजर फैक्टर काम करता है। आइए आज देखते हैं ये सारे मेजर फैक्टर्स क्या है। आगे कौन जीतेगा या नहीं जीतेगा वो तो एक डिफरेंट इशू है, मगर जो मेजर फैक्टर या फिर जो की रोल्स है US election का उसको थोड़ा सा एनालिस करने का कोशिश करते हैं। पहला जो मेजर फैक्टर है वो है US election का डेट। हम लोग को पता है कि US election हर चार साल में एक बार होता है, मतलब जो प्रेसिडेंट का election होता है वो हर चार साल में एक बार होता है। और हम लोग के इंडिया में जैसे हम लोग देखते हैं कि election जो है वो मतलब कभी कभार होता है कि महीने भर चल रहा है पूरा इंडिया में, ऐसा नहीं होता है। यूएस में election का जो डेट है वो फिक्स किया गया है और इसी डेट को यूनिफॉर्म डेट कहा जाता है। एग्जैक्टली नवंबर का जो फर्स्ट ट्यूसडे होता है उसी डेट में ये election ऑर्गेनाइज किया जाता है हर चार साल बाद। तो देखा जाए तो इस बार भी वही होगा, जैसे कि हम लोग को पता है आज ही नवंबर का ट्यूसडे है और इस डेट में यूएस में election हो रहा है। आगे जाके डिफरेंट स्टेट में election होगा और ये डिफरेंट स्टेट का जो election का जो काउंटिंग होगा उससे हम लोग को पता चल जाएगा कि कौन बाजी जीत गया। तो ये सुनने के बाद आप पूछ ही सकते हैं कि भैया ऐसा क्यों, ये पर्टिकुलर ये यूनिफॉर्म डेट क्यों फिक्स किया गया है। यूएस के हिस्ट्री में अगर देखें 1845 से ये जो यूनिफॉर्म डेट है ये फिक्स किया गया है। इसके पीछे एक रीज़न है। यूएस का कहना है कि इस समय जो फार्मर्स होते हैं, जो किसान होते हैं, वो लोग अपना जो फसल है वो लोग काट देते हैं, जिसके वजह से उन लोगों के पास बहुत सारा टाइम रहते हैं और वो लोग अपने तरफ से वोट में पार्टिसिपेट कर सकते हैं। ऑन the other side अगर देखा जाए ट्यूसडे एक ऐसा डे है एज पर यूएस जिस डे में जो वर्क प्रेशर होता है वो थोड़ा सा कम होता है कंपेयर टू अदर डेज। अगर आप वीकेंड में करेंगे at that point of time हो सकता है कि आपका घर का काम का प्रेशर है या फिर वीक डेज में जो काम आप नहीं कर पाते वो आप वीकेंड में करते हैं। On the other side Monday आपका वीक स्टार्ट हो जाता है जिस दिन आपके ऊपर सबसे ज़्यादा प्रेशर रहता है। तो ट्यूसडे एक ऐसा डे है जिस दिन work pressure as per US थोड़ा सा कम रहता है, इसीलिए यूएस के तरफ से जो नवंबर का फर्स्ट ट्यूसडे आता है उसी डेट में ये election को ऑर्गेनाइज किया जाता है। अब आते हैं सेकेंड फैक्टर। जैसे कि हम लोग को पता है कि हम लोग का इंडिया में जब election होता है तब media one of the key role play करता है। डिफरेंट टाइप ऑफ अगर आप एग्जिट पोल को ले लीजिए, हर कोई अपने तरफ से बोल देता है। बहुत बार हम लोग को देखने को मिलता है जो एग्जिट पोल है ये कम्प्लीटली गलत निकल आता है। जैसे कि इस बार जो लास्ट election हुआ उसमें भी हम लोग ऐसे ही देखे हैं।
तो डिपेंड करता है कि कौन एग्जिट पोल कर रहे हैं और एग्जिट पोल जो है वो ग्राउंड से कितना कनेक्टेड है। ऑन द अदर साइड अगर हम लोग यूएस में भी देखें, यूएस में भी एग्जिट पोल जो है इतना गलत नहीं होता, मगर यूएस में भी एग्जिट पोल गलत होता है। अगर हम लोग लास्ट जब donald trump जीते थे उस बार का election को देखें तो उसमें आपको पता चल जाएगा कि यूएस का जो एग्जिट पोल है उसका करेक्शन का लेवल क्या है। ऑन द अदर साइड इस बार अगर देखा जाए donald trump ने अपने तरफ से पहले ही बहुत बार कंप्लेन किया है, जिसमें donald trump का कहना है डिफरेंट जो बिग टेक जाइंट है उन लोगों के वेबसाइट में अगर आप जाके donald trump को सर्च कर रहे हैं at that point of time Donald Trump का जो नाम है वो पहले नहीं आ रहा है, वो बहुत पीछे आ रहा है, या फिर donald trump रिलेटेड जितना भी इंफॉर्मेशन है वो सारे वेबसाइट जो है वो इनिशियली वो इंफॉर्मेशन वो लोग अपने तरफ से डिस्प्ले नहीं कर रहे, या फिर donald trump की जो पॉलिसीज है ये सब कुछ उन लोग अपने तरफ से डिस्प्ले नहीं कर रहे। ऑन द अदर साइड अगर देखा जाए ओपोनेंट जो कि kamala harris है, उनका जो कोई भी अगर आप कुछ भी सर्च कर रहे हैं at that point of time सारे वेबसाइट्स उनको हाईलाइट कर, कर रहे हैं। तो नो डाउट इसको लेकर trump अपने तरफ से कोर्ट में गए and as per US law ये बहुत ही गलत है, जिसको लेकर आगे बहुत ही कुछ लीगल एक्शंस भी लिया गया था। ऑन द अदर साइड अगर देखा जाए donald trump के प्रेजेंट जो फ्रेंड है एलन मस्क, दुनिया के one of the biggest rich rich person, तो उनका जो एक्स हैंडल है जिसको हम लोग पहले ट्विटर कहते थे, अभी वो लोग उसका नाम चेंज कर दिया है, उसको एक्स हैंडल करते हैं। तो donald trump अपने तरफ से ट्विटर को बहुत ज़्यादा यूज़ किया है और वो पहले भी करते थे, और इसी को यूज़ करके donald trump को जो भी कहना है अपने वोटर्स को या फिर यूएस के जो सिटीजन्स हैं उनको या फिर दुनिया में किसी को भी अगर कुछ कहना है, donald trump वही ट्विटर को यूज़ किया है और अपने तरफ से अपना जो व्यू है वो हर टाइम वो एक्सपोज किया है ट्विटर के माध्यम से। आप चाहे तो इसको एक्स हैंडल भी आप बोल सकते हैं। अब आते हैं थर्ड फैक्टर पे। थर्ड फैक्टर जो है वो है यूएस का स्टेट्स। हम लोगों को जैसे पता है यूएस को कहा जाता है यूनाइटेड स्टेट्स, तो इसी यूनाइटेड स्टेट्स में 50 स्टेट्स है। ये स्टेट्स को तीन कैटेगरी में डिवाइड किया गया है। पहला जो कैटेगरी है वो है आपका रेड स्टेट्स। रेड स्टेट मतलब जहां रिपब्लिकन पार्टी का जीतने का चांसेस बहुत ज्यादा है। सेकेंड जो कैटेगरी है वो है आपका ब्लू स्टेट। ब्लू स्टेट मतलब जहां डेमोक्रेटिक पार्टी का जीतने का चांसेस बहुत ज्यादा है। और थर्ड जो कैटेगरी है उसे कहते हैं स्विंग स्टेट या फिर बैटल ग्राउंड। इसे बैटल ग्राउंड इसलिए कहा जाता है क्योंकि ये सारे जो स्टेट्स है यहाँ का अगर आप election जब होता है उसके बाद जब रिजल्ट आता है तब जो difference रहता है डेमोक्रेटिक और रिपब्लिकन के बीच में, तो आप देखेंगे शायद वन परसेंट का difference रहता है। अगर हम लोग पास्ट में देखें तो ये सारा स्टेट ही यूएस का ऐसा स्टेट है जो आगे जाके डिसाइड करेगा यूएस का प्रेसिडेंट कौन बनेगा। जिस time Donald Trump last election हारे थे at that point of time ये सारा स्टेट में ही donald trump अपने तरफ से पीछे चल गए थे, जिसके वजह से उसको election हारना पड़ा। On the other side Democratic Party जो है वो अपने तरफ से जीत गए। इसके अलावा इस बार अगर देखा जाए donald trump अपनी तरफ से कड़ी मेहनत कर रहे हैं। यूएस में अगर देखा जाए सेवन स्विंग स्टेट है, मतलब जो सारे स्टेट में जो वोट का परसेंटेज होता है वो काफी कम difference रहता है दोनों पार्टी के बीच में।
तो ये सारे स्विंग स्टेट में out of four swing state ऐसा है जहां हिंदूज जो है, मतलब चाहे वो इंडियन हो या फिर अगर आप जो यूएस के सिटीजन है, वो जो हिंदूज है उन लोगों का जो काउंट है वो काफ़ी ज़्यादा है। हो सकता है यही सोच के donald trump ने अपने तरफ से कुछ दिन पहले हिंदू सेफ्टी का जो इशू था, इवन जो बांग्लादेश में हिंदूज को प्रॉब्लम हो रहा है, ये सारा कुछ दुनिया के सामने लाया है। और donald trump ने अपने तरफ से मतलब एश्योरेंस दिया है कि अगर वो election जीत जाता है तो Hindu safety all over world, not only in Bangladesh, not only in US, दुनिया में कहीं भी अगर हिंदू सेफ्टी के में जो भी वो कर पाएगा वो जाके करेगा। और हो सकता है कि ये one of the key factor बने कि ये सारा स्विंग स्टेट में donald trump को आगे ले जाने के लिए। तो अब आते हैं मुद्दा, कुछ मेजर मुद्दा है जो दोनों पार्टी अपने तरफ से हाईलाइट कर रहे हैं election में, और वो लोग कह रहे हैं कि हम लोग आगे जाके ये सारा election के बाद हम लोग अपना जो ये मुद्दा है, ये सब प्रॉब्लम है, हम लोग वर्कआउट करेंगे। तो एक एक करके देखते हैं कौन सा पार्टी अपने तरफ से क्या क्या इशू को हाईलाइट कर रहे हैं जिसपे वो लोग आगे जाके काम करने का प्रॉमिस कर रहे हैं। पहले जो है वो है आपका Kamala harris. Kamala harris अपने तरफ से जो फर्स्ट हाईलाइट किया है वो है जो गाजा में वॉर चल रहा है इसराइल और गाजा के बीच में, उसको वो स्टॉप करा देगी। ऑन द अदर साइड अगर हम लोग पास्ट का डेटा चेक करें तो Kamala harris यूएस के उस टाइम में भी वाइस प्रेसिडेंट थी जिस टाइम में वो वॉर स्टार्ट हुआ। आगे जाके Kamala harris ही उस टाइम में भी वाइस प्रेसिडेंट है जिस टाइम में यूएस कंप्लीटली इसराइल को सपोर्ट कर रहे हैं ये वॉर में। नेक्स्ट जो पॉइंट है Kamala harris का, उनका कहना है कि वो आगे जाके वुमन अबॉर्शन को अलाउ करेगा। ऑन द अदर साइड अगर देखा जाए Kamala harris उस टाइम में भी वाइस प्रेसिडेंट थी जब यूएस के हाईएस्ट कोर्ट ने अपने तरफ से राय दिया था कि वुमन जो है वो अबॉर्शन नहीं करवा पाएगी। At that point of time Kamala Harris ने अपना वॉइस रेज नहीं किया और प्रेजेंटली उसको ही इशू बना के Kamala harris प्रॉमिस कर रहे हैं कि आगे जाके ये जो लॉ है ये उसमें चेंजेस लाएगा अगर वो प्रेसिडेंट बन जाती है तो। Third point is tax cut. Kamala Harris का कहना है कि अगर वो प्रेसिडेंट बन जाती है at that point of time जो गरीब है उन लोगों के ऊपर जो टैक्सेस है उसको रिड्यूस किया जाएगा। ऑन द अदर साइड जो अमीर है उन लोगों के ऊपर जो टैक्सेस है उसको इंक्रीज किया जाएगा। ऑन द अदर साइड अगर देखा जाए Kamala harris के पार्टी के अभी जो प्रेसिडेंट है यूएस के, मतलब जो बिडेन, वो इनके खिलाफ थे। उल्टा जो बिडेन अपने तरफ से ये जो टैक्स कट का इशू Kamala harris ने रेज किया है इसके ऑपोजिट में है। नेक्स्ट जो पॉइंट है Kamala harris का कहना है कि अगर वो election जीत जाती है at that point of time वो यूक्रेन को और भी ज़्यादा फंडिंग करेगा और नेटो को और भी ज़्यादा मजबूत करेगा। जबकि अगर देखा जाए trump इसको कभी सपोर्ट नहीं करता है, trump इसके अगेंस्ट में है, मतलब वो यूक्रेन को फंडिंग को कभी सपोर्ट नहीं करेगा। आगे trump का जो इशू है वो मैं आपको अलग से बताता हूँ। On the other side Kamala Harris का जो नेक्स्ट इशू है वो है एग्जैक्टली इमिग्रेंट्स। अगर देखा जाए Kamala harris हमेशा जो यूएस में विदाउट एनी डॉक्यूमेंट्स घुस गए हैं या फिर जो इलीगल इमिग्रेंट्स है यूएस में, उनके खिलाफ Kamala harris कभी भी अपने तरफ से अपना जो वॉइस है वो रेज नहीं किया या फिर उन लोगों के लिए Kamala harris हमेशा सॉफ्ट बने रहे।
इसके अलावा भी अगर हम लोग trump को देखें, trump इन लोगों के अगेंस्ट में है। trump का कहना है कि अगर मैं प्रेसिडेंट बन जाता हूं तो मैं लॉ लाऊंगा और अकॉर्डिंग टू द लॉ जो भी यूएस में इलीगली रह रहे हैं at that point of time उन लोगों को मैं यहाँ से डिपोर्ट कर दूंगा। मतलब यूएस में वही रह पाएगा जो यूएस के सिटीजन है या फिर जो लीगली यूएस में गए हैं उन लोगों को। कोई भी इलीगल इमिग्रेंट्स को यूएस में रहने का चांसेस trump नहीं देगा। trump का सेकंड जो इशू है वो है आपका इन्फ्लेशन। मतलब यूएस में अगर देखा जाए जिस टाइम में trump का गवर्नमेंट हुआ करता था और अभी जो जो बिडेन का गवर्नमेंट है, दोनों में कंपेयर करके trump ने अपना Social media में एक पोस्ट भी किया है जिसमें उन्होंने क्लीन एंड क्लियर दिखा दिया कि जो सामान है, जो बेसिक नीड है, जैसे कि अगर आप अंडा ले लीजिए, दूध ले लीजिए, कॉफ़ी ले लीजिए, शुगर ले लीजिए, ये सब सामान का जो प्राइस है वो बहुत ही ज़्यादा हाइक हुआ है, जिसके वजह से जो यूएस में रहते हैं, जो मिडिल क्लास यूएस के फैमिलीज़ है, उन लोगों को बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम झेलना पड़ रहा है। On the other side Joe Biden इसको लेके कुछ एंटरटेन नहीं कर रहा है। जो बिडेन अपना मतलब यूएस का जो पैसा है वही पैसा वो यूक्रेन में फंडिंग कर रहा है, जिससे आगे जाके यूक्रेन रशिया से लड़ रहा है। तो trump का ये भी कहना है कि आगे जाके अगर trump जीत जाता है at that point of time वो यूक्रेन को फंडिंग करना बंद कर देगा और ये जो वार है यूक्रेन का इसको कम्प्लीटली खत्म कर देगा। जो पैसा वहां से बचेगा वो पैसा वो आगे जाके यूएस के सिटीजन्स के जो भलाई हो इसमें खर्चा करेगा। टैक्स को लेकर trump ने भी अपने तरफ से स्टेटमेंट दिया है। trump का कहना है जो सोशल सिक्योरिटी इनकम है, जैसे हम लोग के इंडिया में पेंशन मिलता है तो ऐसे ही यूएस में आपको मिलता है सोशल सिक्योरिटी। तो trump का कहना है जो सोशल सिक्योरिटी जिन लोगों को मिलता है उन लोगों के ऊपर जो टैक्स है उसको डिक्रीज किया जाएगा। आगे जो टैक्स अभी यूएस में चल रहा है उस हिसाब से उसमें भी चेंजेस लाया जाएगा, जिससे आगे जाके यूएस के जो सिटीजन्स है उन लोगों को कुछ राहत मिलेगा और ये जो इन्फ्लेशन है इसके वजह से जो इतना प्राइस हाई होके बैठा है ये सब सामान का जो प्राइस है उसको भी डिक्रीज किया जाएगा। इसके अलावा भी अगर देखें trump ने अपने तरफ से हिंदूज के सेफ्टी को लेके बहुत ज़्यादा हाईलाइटेड किया है। हो सकता है कि ये one of the major reason है कि ये जो स्विंग स्टेट है वहाँ जो वोटर है उन लोगों के लिए। ऑन द अदर साइड आगे जाके अगर trump election जीत जाता है तो होपफुली हम लोग ये एक्सपेक्ट कर सकते हैं ये सारे जो पॉइंट्स है इसमें trump काम करेगा। अगर kamala harris जीतती है at that point of time जो इशू उन्होंने रेज किया है वो सारा इशू में लोग अपने तरफ से कुछ ना कुछ सोल्यूशन ढूंढेगा और उसको भी रिजॉल्व करेगा। तो नो डाउट कौन जीतता है ये one of the major question है अभी के लिए, और जो भी कोई भी जीतेगा वो अपने तरफ से अपना अगर प्रॉमिस फुलफिल करता है at that point of time US के लिए ये बहुत ही अच्छा होगा। आगे जैसे election का कोई इन्फॉर्मेशन आगे आता है या फिर election का रिजल्ट आगे आता है, मैं आप लोगों के लिए एक अलग सा वीडियो बना दूंगा। होपफुली ये वीडियो आपको इंटरेस्टिंग लगा। अगर आपको ये वीडियो इंटरेस्टिंग लगा तो मैं आपको रिक्वेस्ट करूंगा मेरा YouTube channel that is Atanu Paul A T A N U space P A U में जाके आप सब्सक्राइब कर सकते हैं। बहुत सारे इंटरेस्टिंग टॉपिक में बहुत सारे वीडियोस आपको मिल जाएगा। जो वीडियो आपको सबसे अच्छा लगता है आपके लाइफ के जो स्पेशल पर्सन है उनके साथ शेयर कीजिए, क्योंकि इससे क्या होता है आपका जो सोच है, आपको क्या देखना अच्छा लगता है या फिर कौन सा टॉपिक में आपका इंटरेस्ट है, ये उन तक पहुंचता है। हो सकता है कि उनका भी टेस्ट चेंज हो जाए और आपका जो टेस्ट है और उनका टेस्ट है एक सिमिलर टेस्ट ग्रो करना शुरू कर दे, जिससे क्या होगा, जिससे हम लोग जैसे जो क्रिएटर है, हम लोग का जो रोजी रोटी है वो चलता रहेगा। ऑन द अदर साइड जब भी चैनल में जा रहे हैं सब्सक्राइब कर रहे हैं, जो बेल आइकन है उसमें क्लिक कर दीजिएगा। वीडियो डिफरेंट टाइम में आता है, जब भी आएगा आपके पास तुरंत नोटिफिकेशन पहुंच जाएगा। और ये वीडियो देखने के लिए बहुत सारा धन्यवाद।